हाय गाइज, और ट्वेंटी नहीं थर्टी थर्टीएथ ऑफ मार्च की रीडिंग में आपका स्वागत है। So welcome to the reading for thirtieth of March. मुझे कहीं जाना है तो इसीलिए मैं रीडिंग एक दिन पहले कर रही हूँ, तो you are getting an advanced reading for thirtieth thirtieth of March, दो दिन पहले, मतलब आज रीडिंग मैं कर दूंगी और uh, कल और परसों दो दिन आपके पास, दो दिन की विंडो होगी आपके पास उस रीडिंग को देखने के लिए, समझने के लिए, जगल करने के लिए और उसको अपने बेस्ट बेनिफिट के लिए यूज़ करने के लिए, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये दो कार्ड्स देख के ऐसा लगता है कि थर्टियथ कुछ ऐसे जगलिंग लेके आने वाला है या कुछ ऐसे सिचुएशंस लेने आन, लेके आने वाला है जिसको अगर आप आ, सही से इवेलुएट करोगे तो आपको कुछ बेनिफिट हो सकता है। So thirtieth can be beneficial for you if you evaluate things in the right way. So let's see thirtieth of March twenty twenty two की एनर्जी जो है किस तरह की रहने वाली है। So thirtieth of March twenty twenty two, guides, angels, what is going to happen, what do we need to know? 30th of March 2022, what is going to happen, what do we need to know? 30th of March 2022, guides, angels. Wow, that was a huge jump and bunch both. Okay, so let's see कि 30th of March की एनर्जीज जो हैं क्या हैं, और एक कार्ड यहाँ पे रह गया है, so I am picking all up. Okay, ये कार्ड्स जो हैं ये um, um, कौन से कार्ड्स हैं ये? <laughs> ये ग्रेगरी स्कॉट टैरो हैं, tarot of the positive change, और uh, पता नहीं क्यों <laughs> but I feel the very happy energy for thirtieth of March. क्यों क्यों पता नहीं, but suddenly I am feeling like a gush of happiness. तो एक हैप्पी एनर्जी मुझे थर्टियथ ऑफ मार्च के लिए फील uh, हो रही है। पहला ही कार्ड किंग ऑफ सोर्ड्स का है। किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड लर्निंग का, किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड um, अपनी इंटेलिजेंस और पावर को यूज़ करने का, किंग ऑफ सोर्ड्स का कार्ड अपनी कम्युनिकेशन को सही तरीके से यूज़ करने का होता है, करियर ग्रोथ का होता है, पॉजिटिविटी का होता है और स्ट्रेंथ का होता है। और अगर आप देखें तो ये किंग ऑफ कप्स जो है इसने अपनी स्वॉर्ड नीचे रख दी है और ये बुक्स की नॉलेज को जो है वो यूज़ करने वाला है। सो इट नॉलेज, कई बार बोलते हैं जो ताकत कलम में होती है वो तलवार में नहीं होती है, वो मुझे इस कार्ड से दिखाई दे रहा है। जो कलम की ताकत है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होने वाली है तलवार की ताकत से। तो आज का दिन कोशिश कीजिए कुछ लिखिए, कोशिश कीजिए कुछ सीखिए, कोशिश कीजिए कुछ पढ़िए। अगर कोई कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो कीजिए, क्योंकि या फिर अपने पुराने जो आपने इन्वेस्टमेंट्स की हैं, मनी कहाँ लगाया है, लेखा जोखा जो है आपका उसको देखिए। So somewhere view your accounts, look at your what you want to do, look at what you want to study, because मुझे एक एनर्जी यहाँ पे लग रही है कलम की तलवार की, स्टडी और knowledge is going to be more important than fight. So जो लोग नॉलेजेबल हैं, जो नॉलेज है वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है फाइट से। एक और चीज़ मुझे सडनली इस कार्ड में फील हो रही है जो मुझे पहले कभी नहीं हुई। If you see his legs और लैप, उसकी गोद अगर आप देखो तो there is a pressure mark in the lap, like ऐसे जैसे कोई गोद में बैठता है ना तो कैसा प्रेशर मार्क बनता है, उस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है, जैसे इसकी गोद में कोई बैठा है या कोई बैठा था, बैठा है जो विजिबल नहीं है या बैठा था, जिसका प्रेशर मार्क रह गया है, who is been taken away. तो मुझे ऐसा लगता है कि एक दे माइट बी कि आपका कोई जाने वाला है या आपका कोई कनेक्टेड पर्सन जो है वो स्टडी के लिए या किसी चीज़ के लिए बाहर जाए, लेकिन दूसरा मुझे सबसे ज़्यादा एनर्जी लग रही है कि अगर uh, कोई पर्सन किसी और को सपोर्ट दे रहा था और किसी चीज़ से बचा रहा था तो वो गोद जो है वो खाली होने वाली है और uh, मुझे वो एनर्जी बहुत स्ट्रांग दिखाई दे रही है। मून कार्ड उल्टा है, विच मीन्स इल्यूजन्स का क्लियर होना, और uh, ये एनर्जी इस तरह की लग रही है मुझे जैसे अचानक से गोद खाली होने वाली है। और गोद खाली होना मैं नेगेटिव वे में बिल्कुल नहीं कह रही हूँ। ऐसा लग रहा है कि अगर कोई जैसे अगर नेगेटिव किंग ऑफ स्वोर्ड जो है किसी को क्षय दे रहा था तो वो गोद से उठने वाला है, right, that kind of energy. और नेक्स्ट कार्ड जो है वो मून का कार्ड है और मून का कार्ड उल्टा कार्ड उल्टा आया था तो इल्यूजन्स का रिमूव होने का कार्ड है। अपनी इंट्यूशन को सुनिए और किसी ना किसी तरह की रोशनी जो है वो ऐसी होने वाली है जो इल्यूजन्स को रिमूव करे। अगर आप अंधेरे में इन पेड़ों को देखोगे तो ये मॉन्स्टर्स नजर आएँगे, लेकिन अगर रोशनी में इन पेड़ों को देखोगे तो आप क्लियरली देख सकते हो कि सिर्फ कांटे हैं और बीच में से रास्ता है, आप जा सकते हो। So you will have to find your way, और उस वे को फाइंड आउट करने के लिए डेफिनेटली मेहनत जो है वो करनी पड़ेगी। तो अगर आप करियर वाइज भी अगर आप कुछ करने की कोशिश कर रहे हो तो मेहनत जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मेहनत जो है वो रिजल्ट भी देगी। तो ये कहीं ना कहीं उसकी शील्ड जो है लगभग रेडी हो चुकी है, तो मेहनत जो है वो रिजल्ट भी देगी। नॉलेज को इंक्रीज करने की ज़रूरत है अनडाउटेबली। इंटरव्यू के लिए जाना है तो तैयारी अच्छे से करके जाइए, that's what I see. Now next card जो है justice का कार्ड है, beautiful card and beautiful energy. और यहाँ पे चार लोग खड़े हैं और एक पर्सन जो है वो नीचे पड़ा हुआ है, उसके पास में पॉइजन गिरा हुआ है and there is a case now which they have to solve. और यहाँ पे तीन लोग हैं जो प्रॉब्ली इस पर्सन के साथ रिलेटेड थे और एक पर्सन है जो अथॉरिटी में है और that person is now about to inquire और do the justice about it. So मुझे बैलेंस की एनर्जी, मुझे किसी तरह की रिवील की एनर्जी, रिवलेशन की एनर्जी जो दिखाई देती है। दूसरा मुझे इस कार्ड से इस तरह की एनर्जी भी लगती है जहाँ पे there might be another case जो रिजॉल्व होना हो या there might be a resolution to some kind of case जो ऑलरेडी जा रहा है या ऑलरेडी चला हुआ है। नेक्स्ट कार्ड जो है सेवन ऑफ वॉन्ड है। सेवन ऑफ वॉन्ड अपना ग्राउंड स्टैंड करने की एनर्जी होती है। This person is moving forward और इसका मंजिल जो है यहाँ पर है, यहाँ पर जहाँ पे ये सेवन सिक्स वॉन्ड्स लगी हैं और एक वॉन्ड इसके हाथ में है और इसको ये सारा रास्ता तय करके यहाँ पे जाना है। तो ये जो जो ये केस है या जो भी सिचुएशन है या जहाँ पे भी आपको justice चाहिए, जो भी आपका लीगल मैटर है, जो भी आपका जिस भी चीज़ में आप इंडल्ज हो रहे हो, रास्ता बहुत लंबा है, रास्ता बहुत कठिन है, लेकिन अगर आप डिटरमाइंड हो तो आप डेफिनेटली पहुँच सकते हो। क्योंकि अगर आप देखो तो टू वॉन्ड्स की एनर्जी है, मैनिफेस्टेशन की एनर्जी है, चॉइसेस की एनर्जी है और जो चॉइस आप करोगे उसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली मिलेगा। इट लुक्स लाइक समवेयर वो बिल्कुल पहुँच चुकी है उस हिल टॉप पे, तो वो एनर्जी है यहाँ पे और डेफिनेटली चॉइसेस जो हैं वो आपको रिजल्ट देंगी, चॉइसेस जो है वो आपको आगे लेके जाएँगी। नेक्स्ट जो है टेन ऑफ वॉन्ड्स है। टेन ऑफ वॉन्ड्स ये पर्सन जो है इन दो बच्चों को बिल्कुल पीठ पे उठा के लेके जा रहा है। ये दोनों चल सकते हैं, दोनों ने शूज़ पहने हैं, एक म्यूजिक बच्चा बजा रहा है, एक ने कैट जो है वो पकड़ी हुई है। It is your time to decide कि आपको कितना वेट जो है वो कैरी करना है और कितना नहीं कैरी करना है। अगर आप अपने आप को पूरी तरह भार के नीचे झुका दोगे तो आपका आगे चलना मुश्किल हो जाएगा और जो भार आप लेके जा रहे हो वो भी गिर जाएगा, राइट। सो चाइल्ड प्रोटेक्शन की एनर्जी है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई पर्सन अपने आप को, आप में से कोई अपने आप को ओवर लोड कर रहा है रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ, ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूरत से ज़्यादा हो रही है और कहीं ज़रूरत है कि वो स्टेप लिया जाए जहाँ पे थोड़ा सा क्लैरिटी से चीज़ों को देखा जाए। Now if you see here, ten of swords and ten of wands, दोनों एनर्जीज टेन टेन के साथ में आई हैं और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी जो है इसके पीछे मिरर है and she is reading a book, लेकिन उसके बिल्कुल आगे जो है वो तलवारें हैं, लेकिन मिरर में ऐसे लग रहा है जैसे उस पे तलवारें लग रही हैं, right. But it is just the mirror. So how you see things are how they are going to be. और अगर हमने शुरुआत पढ़ने से की है तो अंत भी पढ़ने से हो रहा है। और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं कुछ ऐसी चीज़ें होने वाली हैं जहाँ पे आपको बहुत कुछ पढ़ने को मिलेगा, बहुत कुछ जानने को मिलेगा, बहुत सारी इल्यूजन्स क्लियर होंगी, बहुत कुछ समझने को मिलेगा, बहुत सारा लोड जो है वो अनलोड होने वाला है। हाँ, जर्नी लंबी है, एक तरह से करना बहुत कुछ है, लेकिन वो एनर्जी मुझे ऐसी दिख रही है जहाँ पे आप उस जर्नी की तरफ जो है एक बहुत बड़ा स्टेप ले सकते हो। ये आपका करियर है तो मुझे लगता है कि अपने आप को थॉट से ओवरलोड करने की जगह या ये सोचने की जगह कि रिस्पॉन्सिबिलिटी कितनी है, ये सोचे कि आप में कमी कहाँ पे कमी है, इंटरव्यूज़ क्यों क्लियर नहीं हो रहे हैं और उस कमी को पूरा करें। और अगर आप कमी पूरी करके जाएंगे, अच्छे से प्रिपेयर करके जाएंगे तो डेफिनेटली justice है, बैलेंस है, मंजिल बहुत दूर नहीं है, रास्ता बहुत कठिन नहीं है अगर आप डिटरमाइंड हो। और उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। हेल्थ को लेकर थोड़ा सा ध्यान रखना है, what ever you eat और ड्रिंक थोड़ा सा केयरफुल रहना है। मून एनर्जी है, पॉइजन justice में मुझे दिखाई दे रहा है, तो फूड पॉइजनिंग या इस तरह की कोई चीज़ जो है वो हो सकती है, तो थोड़ा सा केयरफुल रहना है उस एनर्जी के साथ। और relationships में भी मैं बोलूँगी कि थोड़ा सा क्लियर रहना है, ओवरलोड नहीं करना है। बट ओवरऑल एनर्जी इस तरह की लग रही है कि कोई इल्यूजन जो है क्लियर होने वाली है। किसी को किसी ने छुपा के रखा था या बचा के रखा था तो वो जो है वो क्लियर सामने आने वाला है। दिस कुड ऑल्सो बी कि किसी पुराने केस से रिलेटेड कोई नई मौत, राइट, तो एक नया murder जो है वो मुझे देखने को, मतलब ऐसे लग रहा है कि पॉसिबिलिटी ऐसी भी बनती है कि किसी पुराने केस को लेकर उसको दबाने की इच्छा से कोई नई कोई नई चीज़ हो जाए। So that can also not be denied. लेकिन डेफिनेटली एंड रिजल्ट जो है मुझे दो टेंस दिखाई दे रहे हैं एंड में। I do feel that things are going to open up, definitely चीज़ें ओपन अप होने वाली हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखें तो फाइव है, फाइव और एट, एटीन का कार्ड है, तो एटीन जो है नंबर नाइन बन जाता है। Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, five, six, seven, eight, और एट से एट के बाद फिर से दो है तो टेन की एनर्जी फिर से बन जाती है यहाँ पर। और सेवन और टू नाइन होते हैं, यहाँ से टेन की एनर्जी है, फिर से वन तो टेन की एनर्जी फिर से बन जाती है। So there are complete ten ten ten. So definitely something is moving faster, stronger, और uh, कुछ ऐसा है जो जो जिसका जिसका मिरर इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिल सकता है। कोई ऐसा पर्सन जो क्रिमिनल्स को अपनी पीठ पे ढो के चल रहा है वो भार महसूस कर सकता है और खुद भी ट्रिप होगा और दूसरों को भी ट्रिप करेगा। वो एनर्जी भी मुझे दिख रही है थर्टीएथ ऑफ मार्च की तरफ। और लेट्स सी क्या होता है, uh, जो भी होगा फीडबैक ज़रूर डालिएगा यहाँ पर, और अगर हो सके तो एक मिनट लगा निकाल के वीडियो को लाइक कीजिएगा और सबके साथ शेयर कीजिएगा। It is really helpful. और बात करते हैं इंडिया और वर्ल्ड की नेक्स्ट वीडियो में, और अगर आप कंटिन्यूशन में देख रहे हैं तो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। Guys, so let's see India और वर्ल्ड के लिए किस तरह की एनर्जी होने वाली है थर्टीएथ ऑफ मार्च की। uh, मुझे एनर्जीज बहुत पावरफुल स्ट्रॉन्ग लग रही हैं, बहुत हैवी लग रही हैं और डेफिनेटली मतलब uh, कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग डेफिनेटली सामने आने वाला है। लेट्स सी इंडिया के लिए क्या एनर्जी है thirtieth of March 2022। Guides angels, India के लिए क्या होने वाला है, इंडिया में क्या होने वाला है जो विजिबली दिखाई देगा। Okay, so I feel somebody is going to visit India. एक विजिट मुझे इंडिया में दिखाई दे रहा है। दोनों ही कार्ड्स जो हैं वो मनी के आए हैं, किंग ऑफ पेंटिकल आया है और सेवन ऑफ पेंटिकल, बट सेवन जो है वो उल्टा था, तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि कोई विजिट हो सकता है इंडिया में जो शायद फ्रूटफुल ना रहे या जहाँ पे शायद और पेशेंस की ज़रूरत हो उसको कंप्लीट करने के लिए। आई डू सी किंग और यहाँ, यहाँ I do see the crown of the king यहाँ पर, और आई सी अ पर्सन जो एक्चुअली वो फ्रूट्स तोड़ रही है। सो, मुझे एक तरह से वो एनर्जी जो है वो इस तरह से लग रही है जहाँ पे किंग का क्राउन जो है वो उतार लिया गया है। Though there is lot of money, though there is lot of investments, though there is lot, there could be in India में कोई नई इन्वेस्टमेंट हो, लेकिन मुझे क्योंकि ये कार्ड उल्टा था मैं क्लैरिफिकेशन का कार्ड लूंगी एक। मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसा होने वाला है जो शायद उतना फ्रूटफुल ना रहे जितना फ्रूटफुल उसको सोचा गया था। Let me see, let me clarify this. Can we clarify India energy that is going to be visibly happening in India? Can you clarify these two cards, please? Okay, so yes, like I said, मुझे इस तरह की एनर्जी लग रही है जहाँ पे something might not be as fruitful as they thought it will be. Knight of Swords है, नाइट ऑफ सोर्ड्स कम्युनिकेशन की एनर्जी होती है, कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन की एनर्जी होती है, लेकिन यहाँ पे सोर्ड जो, नाइट जो है वो अपना सोर्ड रख के बैठा है। This person is sad and this person is shouting upon the other person. ये किसी चीज़ के लिए दूसरे इंसान पे शाउट कर रहा है, ज़ोर से चिल्ला रहा है। एंड यहाँ पे कैंडल है जो जल रही है, लाइट नहीं है ऑब्वियसली, और कोई बंद जगह है। सो मुझे यहाँ पे एनर्जी दो तरह की लग रही है। यहाँ पे एक मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई investigation या कोई um, बहुत स्ट्रांग, uh, मतलब किसी पर्सन को पक, uh, किसी बहुत सारे बहुत ज़्यादा पैसे वाले पर्सन पे हाथ डाला जा सकता है, उसको पकड़ा जा सकता है और उसका पैसा उसके काम नहीं आएगा। और बहुत स्ट्रांग क्या बोलते हैं उसको, इंटेरोगेशन, बहुत स्ट्रांग इंटेरोगेशन किसी की होने वाली है, उस तरह की एनर्जी दिखाई दे रही है। और दूसरा कोई मीटिंग हो सकती है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट शायद ना मिले उस मीटिंग से, लेकिन ओवरऑल एनर्जी जो है क्योंकि मुझे ऐसी लग रही है जहाँ पे there is still lot of money and there is a king, crown of the king, king, कोई किंग जो है वो अपनी इससे उतरने वाला है, सिंहासन से उतरने वाला है, if I put it like that. Seven है और थ्री है, टेन की एनर्जी है ये, और ये फाइव की एनर्जी है, तो सिक्स और टेन की एनर्जी बनती है। I just want one clarifier to know if this is going to be good for India और not. Let me see. Okay, just one clarifier if we can. How is this going to be for India? Okay, thank you, thank you so much. So something in my head was saying के ऊपर वाले जो कार्ड्स हैं उनसे रिलेट करो, you will know. So actually ऊपर वाले कार्ड्स जो है उनसे अगर मैं रिलेट करूँ तो मुझे ऐसा लगता है it is going to be good for India, क्योंकि ये कोई ऐसी चीज़ है जो बहुत टाइम से बाहर बन के हमारी गोद पे बैठी थी और हम उसको ना तो जाने दे पा रहे थे ना रख रख पा रहे थे, और हमारी ग्रोथ जो है उससे ब्लॉक हो रही थी। So it is going to be a good energy and see this is what it is. Five of wands का कार्ड है, यहाँ पे चार literally like they are seem seeing they are seeming like kids, चार बच्चे हैं और वो किला प्रोटेक्ट कर रहे हैं, right. There is this person who is come to to invade, लेकिन वो चारों बच्चे जो हैं वो पूरी एनर्जी के साथ अपने किले को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। So no matter how big this person is, but they will not allow this person to invade. So वही प्रोटेक्शन एनर्जी, वही एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है इंडिया के लिए कि कोई अगर इंडिया का बहुत समय से फ़ायदा उठा रहा था, इंडिया चाह के भी कुछ नहीं कर पा रहा था, that energy is going to change big time. So something really uh, positive. Um, and then again if you see, ये टेन की एनर्जी थी, ये फाइव था और ये फाइव आ गया, टेन की एनर्जी फिर से हो गई, और um, अगर टोटल देखें तो सिक्स की एनर्जी है। So again very very powerful energies, तो इंडिया के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग पावरफुल एनर्जीज हैं। Okay, let me see for energy for the world. Okay, is the energy for world, the war situation and otherwise. Energy for the world, where are we heading? Okay, so energy for the world, तीन कार्ड आए हैं, चार कार्ड आए हैं रादर, दो यहाँ पर हैं एंड uh, दो यहाँ पर हैं। So now I see energy for the world. Nine of swords है, नाइन ऑफ सोर्ड्स बुरे सपने से जागना होता है। Nine of swords, this person had a really bad bad dream and this person is woken up from that dream. Temperance है जो उल्टा है, um, जो सीधा होता है टेम्परेंस तो एक तरह से बैलेंस का कार्ड होता है। The lot of wishes, there are three type of wishes जो लोगों की होती हैं, डिवाइन है, मनी है और बेबी है, राइट। और ये तीनों ही चीज़ें इसके माइंड पे हैं and she is trying to balance all three between her mind. और यहाँ पे uh, एक एनर्जी आई है जहाँ पे सडन सडन रिवोल्यूशन, सडन सपने में कुछ देखा है और वहाँ से सडन जागने की एनर्जी है, एकदम नींद से जागने की एनर्जी है। मुझे um, ऐसा लग रहा है two things that I see from this card, these cards. पहला मुझे ऐसा लग रहा है जैसे uh, कुछ बहुत स्ट्रॉन्ग um, ऐसा होने वाला है जो आपको सारी uh, सारी पुरानी नींद से जगा देगा, लाइक एक झटका जो है वो मुझे दिखाई दे रहा है।
फोर फोर्टीन की एनर्जी है, फाइव की एनर्जी होती है ये, और nine ten eleven twelve thirteen fourteen फिर से फाइव की एनर्जी है। This is a struggle energy. और यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि जो भी पीसफुलनेस है यहाँ पे, क्योंकि टेम्परेंस उल्टा था, peacefulness this is taking away, going to take away all the peace of mind, मतलब कुछ ऐसा जो आपकी नींद को बिल्कुल उड़ा दे उड़ा देने वाला है, उस तरह की एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। And if you see here, nine of wands का कार्ड है, एट वॉन्ड्स यहाँ पे लगी हैं। This person is jumping with the ninth wand and there is king of wands, और किंग ऑफ वॉन्ड्स जो है यहाँ पे उसकी छिपकली या सेलेमेंडर है, और the king of wand is like okay go ahead do it, right. And king of wands जो है वो नीचे उतर रहा है अपने सिंहासन से, but this energy is like go ahead do it, it is a powerful energy, it is a strong energy, it is the strength energy. And nine of wands is like one step पीछे, और नाइन और फाइव फिर से आया है। If you see this is nine and five and this is nine and five फिर से, so there is a repetitive energy. मैं दो चीज़ें दे, देख सकती हूँ यहाँ से। एक मुझे ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि कोई ऐसी कंट्री, कोई ऐसे वो जैसे यूक्रेन रशिया है, राइट, तो ऐसा लगता है जैसे यूक्रेन नींद से जागेगा और समझेगा कि वो बैलेंस नहीं कर सकता है, and then there is going to be that energy of give up. But before they can give up, मुझे ऐसा लग रहा है that somebody is again going to support them and pull the push the war again forward, क्योंकि फाइव की एनर्जी दोनों तरफ आई है, फाइव फाइव फिर से टेन होता है, और um, I feel that they are being pushed to move forward. और कोई एक कंट्री है, अगेन मैं बोलूँगी कोई एक कंट्री है जो बहुत स्ट्रांगली इस चीज़ को पुश कर रही है और जो पीस की एनर्जी को साइड uh, पे मतलब दिखा रही है that I am very peaceful but not peaceful at all, trying to push the energies forward. और मैं वॉर के लिए एक कार्ड निकाल लेती हूँ। आज भी पीस टॉक्स हैं, लेट्स होप दैट वो पीस टॉक्स जो है सक्सेसफुल हो जाए, बट लेट्स सी क्या एनर्जी आती है। वॉर की एनर्जी के लिए मैंने कार्ड निकाला है और सिक्स सेवन एंड नाइन का कार्ड आया है। नाउ सिक्स ऑफ कप्स जो है वो एनर्जी um, होती है विक्ट्री की, जहाँ पे एवरीबडी इज कमिंग टुगेदर, जहाँ पे everybody is appreciating one person. तो मुझे ऐसा लगता है कि ये uh, एक तरह से पीस uh, पीस भी नहीं है, एक्चुअली वॉर की ही एनर्जी है, लेकिन it is like getting ready for that war और winning the war. So one part is winning the war, लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है जैसे um, कोई uh, बाकी सारी कंट्रीज को बता रहा है कि कैसे आगे जाना है, क्या करना है, and one is actually stepped out already कि नहीं मुझे ये सब नहीं सुनना है, I am not interested in you, I am not part of you. And nine of pentacle की एनर्जी है where somebody is actually guarding the money और द रिसोर्सेज, गार्डिंग द रिसोर्सेज। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब ये इस तरह से मुझे दिखाई दे रही है एनर्जी दैट हो सकता है कि वॉर की एनर्जी में सडनली कोई चेंज हो। And I did not see this. Yes, the wheel, and the wheel was upside down. लेकिन ये व्हील जो है ना, ये बहुत खतरनाक व्हील है, क्योंकि यहाँ पे वर्ल्ड जो है दो पार्ट में ऑलरेडी तब्दील, डिवाइड हो चुका है, राइट, डेविल एंड डिवाइन, और बीच में व्हील है, and there is one that is in between these two.
trying to decide कि मेरे को किस तरफ जाना है, right? And the moment this one decides, the war begins. और ये उल्टा था, उल्टा था मतलब अभी डिवाइन पार्ट जो है वो थोड़ा सा सप्रेस्ड होगा, लेकिन विद टाइम वो डिवाइन पार्ट जो है वो सप्रेस्ड नहीं रहेगा। The wheels are turning again, 10 की एनर्जी है और छः सिक्स सिक्स ट्वेल्व थर्टीन फोर बनता है और 9 10 11 12 13 फिर से 4 बनता है। मुझे ऐसा लगता है कि नाटो कंट्रीज में से ऐसा हो सकता है कि एक कंट्री कल स्टेप आउट कर जाए, बैक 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 ऑफ कर जाए और दूसरी तरफ जाके जुड़ जाए। एंड रिसोर्सेज को गार्ड करने की एनर्जी है, तो मुझे ऐसा लगता है that somebody will try to guard the resources और मनी एनर्जी का यूज़ करने की कोशिश, लेकिन uh, मुझे इल्यूजन्स बहुत स्ट्रांग लग रही हैं। The energies are getting stronger, powerful, more powerful. We are heading to something very big, that is for sure. Okay, so मैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में करूँगी बात um, सुशांत के मैसेजेस की और uh, जो ओरेकल मैसेजेस और चार्म्स, और अगर हो सके तो वीडियो को लाइक करें और सबके साथ शेयर करें। फीडबैक ज़रूर दें, पिछली वीडियोस में भी देखें जो हुआ है, अगर वो सही है कार्ड्स में तो प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दें, नहीं है तो भी फीडबैक ज़रूर दें। Thank you so much, take care, bye bye. Okay, so let's start with oracle messages for thirtieth of March. Thirtieth of March के लिए ओरेकल का क्या मैसेज है, तो मैंने सबसे पहले विजडम ऑफ ओरेकल लिया है। Let's see what is the wisdom of oracle message for us. And there, wow, this is amazing, क्योंकि 38 नंबर का कार्ड है और ये justice का कार्ड है एक्चुअली, और ये बैलेंस का कार्ड है। This card says to be fair. So इसका मतलब है कि दोनों साइड्स इवेलुएट करके justice जो है उसकी एनर्जी, विजडम के साथ justice डिसाइड करने की energy. There is a sunrise in the background that is happening. Sun break हो रहा है एक तरह से, सूरज की रोशनी बादलों को, बादलों पे दिखाई देती है, रिफ्लेक्ट कर रही है, और इट इज़ द एनर्जी जहाँ पे आपको अपने आप में रिफ्लेक्ट करना है, अपनी विजडम से आगे बढ़ना है, सही और गलत को समझना है और अपनी एनर्जीज को बैलेंस करना है, बैलेंस से चीज़ों को समझना है। Balancing is going to be very very important part of your day for thirtieth of March. और मुझे ऐसा लगता है that something related to justice might happen, something related to fairness might happen, something related to that that divine energy of getting justice might happen. कुछ लीगल सिचुएशंस, कुछ लीगल चेंजेस, कुछ लीगल डिसीजंस जो हैं बहुत बड़े वो हो सकते हैं थर्टीएथ को, तो वो दिखाई दे रहा है। और this card says balance, justice, a need to consider options, mutual benefit and law of cause and effect. Life offers experiences that are challenging and experiences that are nourishing, yet over time they strike a balance. You move from being static, static, static to, <laughs> to doing, from discovering to loving to letting go to begin again. Life is a pendulum swing, swinging between all of these states. You will always oscillate back and forth between doing and being. If you are not content with where you are at this moment, remember that all experiences have their place. Accept them without judgment and you will see how the universe adjusts in perfect balance. You reap what you sow. For every cause there is an effect. Wondrous things will be revealed now. So revelation की एनर्जी है एंड ये पूरा कार्ड जो है ये बोलता है दैट जिंदगी जो है एक्सपीरियंसेस हमें देती है, चीज़ें होती हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं, फिर हम लेट गो करते हैं, फिर कुछ होता है, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और अगर आप खुश नहीं हो जहाँ पे आप हो तो इसका मतलब है कि आपको आगे बढ़ना है और आपको ये समझना है कि कोई भी चीज़ बिना कारण के नहीं होती है।
जो आप बोओगे वही आप काटोगे और बहुत सारी अच्छी चीज़ें जो हैं, बहुत सारी वंडरफुल चीज़ें जो हैं वो रिवील होने वाली हैं। तो energies of revelation, energies और अगेन बैलेंस, justice and power. और नंबर 11 है फिर से, अगर आप देखो तो 8 9 10 11। अम, मैं दूस-, अ, जो ये दूसरे कार्ड्स हैं ये मैं, अम, अ, उससे निकाल रही हूँ <laughs> मेन का जिप्सी टैरो से, आ, नहीं जिप्सी ओरेकल से। So let's see Gypsy oracle से क्या कार्ड आता है फॉर थर्टीथ ऑफ मार्च। मैंने बोला ना कुछ अलग सी एनर्जी लग रही है मुझे। Thirtieth of March, Gypsy oracle, guides, angels, 30th of March, what do we need to know, what is going to happen? You could gi-, give us the keywords of what is going to happen. Okay, so we have the keywords, I guess. Keywords. Okay, so two energies. जो first card है वो है melan, melancholy. I think that's how it is pronounced. या आप, अ, एक सैडनेस की एनर्जी में हो और उसका रीज़न जो है वो कोई भी नहीं है, मतलब आप बीमार नहीं हो, प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन बहुत टाइम से आप पुरानी, पुरानी या सैड चीज़ों को देख रहे हो, सोच रहे हो, सैड इवेंट्स को सोच रहे हो, देख रहे हो, सैड मूवीज देख रहे हो, सैड चीज़ें देख रहे हो और वो सैडनेस जो है आपका पार्ट बन गई है, आपके अंदर जो है वो, अ, एक तरह से चली गई है, एक तरह से पतझड़, राइट। तो आप हर चीज़ उस चीज़ के बारे में सोच रहे हो जो आपकी लाइफ से चली गई है and that is giving you sadness. And the second energy is child, and child energy is not sad, right? So this is like coming from that sadness to actually a new rebirth or a new energy. तो मैंने बोला ना मुझे कुछ हँसी अलग से ही आ रही है और थर्टीथ की एनर्जी है जो आपको सैडनेस से बाहर खींच के लाएगी। जो भी आपकी long lost memories, thoughts, energies, sadness, पुरानी पुरानी चीजें, पुरानी, um, जो भी एनर्जीज हैं, that is actually going to change into something much much better. So suddenly you might feel like childlike energy. You might feel that childlike energy that suddenly there is a rebirth. There is a spiral that is holding on to, uh, this, this cloth, uh, जो, uh, child को protect कर रहा है, and it feels like suddenly there is a shift of energy. So that shift of energy is something that you're going to see or experience on 30th March, जहाँ पे sadness से एकदम happiness की energy में shift हो सकता है, uh, childlike energy में shift हो सकता है, पुरानी चीजें या memories जो हैं वो अचानक से push हो सकती हैं और कुछ चीजें suddenly, suddenly change हो सकती हैं. So that is the kind of energy that I'm feeling, and let's see what is the message that we get from Sushant, okay, from 30th of March for, and मैंने कृष्णा कार्ड्स लिए हैं. Uh, Sushant, what is the message? And I'm going to read the story also, the rel- relevant message for 30th of March 2022. Sushant, what do you want to say for 30th of March 2022? If anything visible is going to happen or we're going to see anything 30th of March 2022, or if we still need to keep patience. 30th of March 2022, what is going to happen?
What is your message? Okay, so I have a message and let's turn it around. Help is on the way. Or this is, you will get answers to all your questions. Don't worry, you will soon receive help. So ये कार्ड बोलता है कि आपके सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है, जो हेल्प है वो रास्ते में है और आपको जल्दी ही सारे जवाब जो हैं वो आ, मिलने वाले हैं, क्योंकि आ, सारे आंसर्स जो हैं वो आ रहे हैं आपकी तरफ। सो, अभी मैं ये पढ़ती हूँ, पढ़ के मुझे पता चलेगा if this is the energy of we are going to see something visibly और if this is the energy of we still have to wait. So ये uh, पढ़ के पता चलेगा कि ये एनर्जी जो है ये अभी भी वेट करने की है या कुछ मिलने की है। So this says Devaki and Vasudev waited for a long time for their son to return. They prayed every day for him and his well-being. Krishna killed Kansa and went to free his parents. He himself wanted to do so. Wow. <laughs> Wow, this is so beautiful. Um, ये ये एक्चुअली में देवकी और वासुदेव वहाँ बंद थे जेल में कंस की, तो देवकी और वासुदेव को वाकई ही पता नहीं था कि कृष्ण कैसे हैं, उनके साथ क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, और वो सिर्फ इंतजार कर सकते थे क्योंकि उनको कुछ नहीं पता था, वो कुछ नहीं कर सकते थे सिवाय इंतजार के। तो वो हर रोज प्रे करते थे कि वो ठीक हो, वो सही हो, और फाइनली कृष्ण आए, उन्होंने कंस को मारा और देवकी और वासुदेव को फ्री किया, क्योंकि वो खुद भी ऐसा ही करना चाहते थे, लेकिन वो प्रोसेस जो है वो पूरा फ्लो होना या पूरा कंप्लीट होना जरूरी था। Like I I can't tell you how overwhelmed I am feeling with this card के कार्ड uh, का मैसेज जो है ना, इसके साथ मैं कितना ओवरवेल्म्ड फील कर रही हूँ मैं आपको बता नहीं सकती। And I am I am sure that आप लोग भी उस एनर्जी को फील कर रहे होंगे, because we are all into that Devaki Vasudev energy, right. हमें नहीं पता सुशांत कहाँ है, है नहीं है, क्या कर रहे हैं, हमारा दिल कहता है वो हैं, बट uh, उनका रिटर्न जो है वो उसकी सिर्फ हम प्रेयर कर रहे हैं, राइट। और उनके वेलबींग की हम सिर्फ प्रेयर्स करते हैं, और डेफिनेटली uh, उनको कंस को मारना है तभी वो हमें फ्री कर पाएंगे इस सारे नेगेटिविटी से, नेगेटिव पैटर्न्स, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, सब चीज़ों से। और that's the message. So help is on the way, things are happening, be rest assured and be positive. Beautiful, beautiful. And that is why I see that sadness से childlike energy and justice की एनर्जी और justice का कार्ड भी है। Let's hope something really good happens on 30th. Let's see what is the chart and what is the sign that we get. Okay, so we have um, a cross. Cross की एनर्जी जो है वो क्रिश्चियनिटी की एनर्जी होती है, बट डिवाइन एनर्जी भी होती है। क्रॉस की एनर्जी जो है वो एक्चुअली क्राइस्ट की एनर्जी भी होती है। तो कहीं एक तरह से um, बहुत सारे पेन के बाद एक नई एनर्जी का आना जो है वो दिखाई देता है। um, कहीं डिवाइन हैंड का आना या एक तरह से जीसस वो लाइट की एनर्जी जो है वो दिखाई देती है। और क्योंकि एक बैलेंस होता है इसमें तो डेफिनेटली कहीं वो justice की एनर्जी दिखाई देती है। So this is a beautiful energy to come और I think cross पहली बार आया है। I was saying in my head कि कोई नया चाम भी दे दो। <laughs> Okay so this second energy, ये एक्चुअली एक पंख भी हो सकता है और ये एक पत्ती भी हो सकती है। इट ऑल डिपेंड्स अपॉन आप इसको कैसे देखते हो। Do you look at it as a feather और do you like look at it as a leaf, और या आप इसको एक स्वॉर्ड की तरह देखते हो जो किसी चीज के साथ कैमोफ्लाज की गई है। सो आई डू फील मुझे एक स्वॉर्ड लग रही है जो किसी चीज के साथ कैमोफ्लाज की गई है, सो that uh, किसी को पता ना चले यहाँ पे अंदर स्वॉर्ड है, but the when the right time comes तो उस पत्ते में से या उस पंख में से एक तलवार जो है वो निकल के आ सकती है। That's how I see this energy and I do feel that somewhere जो भी पास्ट हर्ट्स हैं, क्योंकि अगर ये पंख है तो ये हर्ट है, और uh, जो पास्ट हर्ट हैं वो डेफिनेटली एक नई एनर्जी को, एक नई बिगिनिंग को जन्म देने वाले हैं। And this is the energy of celebration undoubtedly. आप इसको पाइन ट्री की तरह भी ले सकते हो, आप इसको एक फायर क्रैकर की तरह भी ले सकते हो, एक वाटर फाउंटेन की तरह भी ले सकते हो। And there are so many spirals, so और triangle, triangle is complete balance, right? All three angles completely balanced with each other, completely in sync with each other. So बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है। I do see some childlike and happy energy uh, coming on uh, 30th of March. So let's see uh, क्या होता है, वो तो समय ही बताएगा। But there is this hand also, hand of Fatima I think it is called, और ये प्रोटेक्शन की एनर्जी होती है, ये अवेयरनेस um, की एनर्जी होती है, ये सेफ्टी की एनर्जी होती है। और आई एम नॉट श्योर ये हैंड क्लियर क्यों नहीं हो रहा, but I am trying to, yes here now you can see a little more clear. Okay, so uh, I do feel that this energy is actually moving faster and becoming stronger. So ये um, कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन की एनर्जी और क्लैरिटी uh, की एनर्जी है और डेफिनेटली uh, कुछ चीज़ें हैं जो विजिबल नहीं है। देयर इज़ अ रीज़न कि ये हैंड क्यों विजिबल नहीं हो पा रहा है despite of multiple efforts. Usually ऐसा नहीं होता है, बट uh, uh, ये डेफिनेटली मुझे एनर्जी इस तरह की लग रही है जहाँ पे a hand has to come in a hand to be visible, right? So और स्टार भी देखो तो आप स्टार को एक दूसरे के अंदर इंटरमिंगल्ड देखोगे। So the energy has to connect with another energy for this hand to be completely visible. So reality है, जो पॉजिटिविटी uh, है, जो प्रोटेक्शन uh, है, उसको विजिबल होने के लिए डेफिनेटली अलाइनमेंट uh, की ज़रूरत है और मुझे लगता है वो अलाइनमेंट जो है वो कल होने वाली है। So there is there are stars aligning for something tomorrow, tomorrow नहीं, day after tomorrow, so thirtieth. And let's see.
Okay, so what do we have? Oh wow, this is a constant sign जो आ रहा है, लगभग रोज आ रहा है, right? So some mask are going to get out, over, removed, और some new crowns are going to come up and some crowns are going to come down. So किसी के क्राउन जो हैं उतरेंगे, किसी के मास्क जो हैं उतरेंगे, किसी की एनर्जीज जो है दिखेंगी और किसी की um, सैडनेस का मास्क उतरेगा and childlike energy can come out. So beautiful cards, beautiful messages. I am going to make this video live आज ही, so that you can see that. And thirtieth की एनर्जी जो है वो बहुत बहुत ब्यूटीफुल है। हो सके तो वीडियो को लाइक करें, सबके साथ शेयर करें और uh, वीडियो को फीडबैक जो है वो ज़रूर दें। Take care, bye, thank you.